वेल्कूम हम रिविजिन सेरीज के अंदर आज ये कन्वेंशन और बाइडाविसिटी जिसको ने हम बाइडाविसिटी कन्वेंशन भी कहते हैं उसके बारे में जान करें लेंगे मैं डोक्तर प्रकाश्चेंशन सब्माय टेपार्टमेंट और चुलाजी गवर्मेंट अचमी अचमी सबसे पहले दो शब्दों के बारे में समझ लेजी कन्वेंशन का मतलब होता है certain formal statement of principle adopted by international bodies तो यह एक प्रका की मल्टी लेटरल ट्रीटी है, कहने का अर्थ है ऐसी ट्रीटी जिसके अंदर तीन या उससे अधिक सब्रेन स्टेट्स पार्टी हो. ट्रीटी का मतलब होता है, फॉर्मल लीगली बाइंडिंग रिटर्न डॉक्यमेंट बिट्विन एक्टर्स इन इंटरनेशनल लोग. तो यह जो मल्टी लेटरल ट्रीटी है, कन्वेनिशन है, इसके अंदर सभी पार्टी के लिए कुछ ने कुछ अब्लिगेशन होता है, कि उन्हें यह पूरा करना होगा. बाइलेटरल ट्रीटीज दो पार्टीज के वीच में होती, मल्टी लेटरल दो तीन से अधिक. तो यह एक मल्टी लेटरल ट्रीटी है, इसके अंदर दूसरा शब्द है, बाइलोजिकल डाइवरसिटी, जिसका अर्थ होता है, बाइलिटी अंग लिवी बाइलोग बाइलोजिकल ट्रीज रख पार्टी है, इसका अंदर बाइलोजिकल खार्सिटी लेटी लेटर बिच एकोस्तम तो पार्टी तो बढ़यन ठीकले गुल्छिकल चाहत राटने यह बाइलीग क्य। इसक्वा जिएर्ट्टी बिदी biological diversity, biological variety and variability of life. Biodiversity is a measure of variation at genetic species or ecosystem level. यह आप याद रखें. United Nations ने जो biodiversity की definition दीर की है. आप एक चीज़ और ध्यान रखें. United Nations ने 1992 में जहां Earth Summit हुआ था, United Nations Earth Summit, उसमें biological diversity को define किया था, जो यह definition मैंने आपको बताई गए. और इसी definition का use CBD में भी किया गया है. तो यहाँ दोनों शब्दों का आप Earth समझ लेए. सबसे पहले अगर हम बात करें, CBD की स्थाफ़ना यही नहीं हुई, इसके पीछे जो कारण रहा है, उसके बारे में हम बात करें. तो United Nations Environment Program, UNEP, उन्होंने एक Ad-hoc Working Group of Expert on Biological Diversity, नवंबर 1989 में उसको गठित कन्वीन किया, और इस Ad-hoc Working Group ने यह पाया, यह जो Biological Diversity है, यह एक Global Asset है, जिसकी Tremendous Value है, Present और Future Generations के लिए, और साथ ही साथ, अब तक, कुछ हद तक, जो Sustainable Development है, उसके लिए कुछ हद तक, एक Commitment भी Develop होने लग गया है. अगले कुछ सालों में, जो Ad-hoc Working Group था, Technical or Legal Expert का, उसकी स्थाफना हुई, जिसने एक Legal Text को Draft किया, जिसके अंदर Conervation और Sustainable Use of Biodiversity के बारे में बात की गई थी, साथ ही साथ Benefit Sharing, जो की इन Resources के इस्तेमाल करने से आएगी, जिने हम सवरेन स्टेट्स और Local Community के बीच में शेयर करेंगे, उसके बारे में भी इसमें चर्चाट हुई. तक पश्चाट 1991 में एक Intergovernmental Negotiating Committee की स्थापना हुई, जिसका कार्य था फाइनली, जो फाइनलाइज करना इस Convention के टेक्स्ट को. तो जो यह लीगल और टेक्निकल एक्समेट्स की कमिटी थी, उसने क्या किया है, कि लीगल जो इंस्ट्रुमेंटें उसको प्रिपेर करने का काम किया, साथ ही साथ बेर मीन्स निकालने की कोशिश कीगी, जिसके मादम से लोकल पीपल को सपोर्ट किया जासे. फाइनली फरवरी 1991 में एड़ॉक्ट वर्किंग जो है उसमें इंटल गवर्मेंटल निगोशिटिंग कमिटी की इस्ताथ हुआ है। इसके बाद, एक कॉन्फरेंस का आयोजन, ताकि एग्रिड टेक्स्ट का जो कन्वेंशन आप सीवीडी है, उसके एग्रिड टेक्स्ट का अड़ॉप्टिंग किया जा सकते, इसलिए कन्वेंशन का आयोजन नेरोबी केनिया में 22 मई 1992 को किया गया। जिसे हम नेरोबी फाइनल एक्ट कहते हैं, और ये जो नेरोबी कॉन्फरेंस हुई थी, इसके अंदर इसको फाइनलाइज कर लिया गया। इसके बाद जो कन्वेंशन का टेक्स्ट था, उसे 5 जून 1992 को साइन करने के लिए रखा गया। जिसको हम रियो समिट कहते हैं या रियो समिट कहते हैं उसमें। और इसके लिए एक साल का वक्त दिया गया, चार जून 1993 को ये साइन करने का जो का रहे था, वो बंद हुआ। तब तक 168 मेंबर स्टेट्स ने इस पर साइन कर लीड थे और इसके पश्चात 29 दिसंबर 1993 से ये जो CBD है ये प्रभाव में आया। तो इसके बाद में साथ में इस convention ने ये recognize दिया, पहली बाद, international law के अंदर ये बात लाए गए, कि जो convention, conservation of biodiversity है, ये common concern है humankind का। और साथ ही साथ ये बात भी आई, कि जो developmental processes हैं, उनका ये integral part है। इस agreement के माद्यम से सभी ecosystem, सभी species और genetic resources को शामिल किया गया। इसके माद्यम से जो traditional conservation efforts हैं, उनको आर्थिक जो goal है, economic goal है, उनके साथ में link किया गया, और इस तरीके से link किया गया, कि fair और equitable sharing of benefits की और साथ ही साथ sustainable development भी रहे। इसके अंतरगत जो rapid expanding field है, बायो technology के, जो की कार्ट जानब protocol on buyer safety के थुरू आये, उनने भी सम्मिलित किया गया है। इस convention ने इस चीज़ को खासतोर पर emphasize किया, कि जो natural resources हैं, वो infinite नहीं है, और उनका sustainable use होना चाहिए। इसकी parties की जो पहली meeting थी, वो 28 से नवंबर से 9 December 1994 को बहा मास में आजित की गई थी। CBD के articles तक जाने से पहले हम कुछ चीज़ों को और समझने, कि CBD ने 2010 के अंदर जीओ इंजिनिरिंग की कुछ forms को ban कर दिया, यह कहते हुए कि यह जो diversity है उस पर negative असर डाल वेगे। तो इसके अंदर CBD में जो महतपूर्ण issues को handle किया गया वो है, मिजर्ड इंसेंटिव ऑन सब्सक्विश नेकिल यह जो जाब घॉर्य सोची डाल झानिखंड ऐन तर एंदिष बिच्शान जियोवा का द जाच काई का जाराम जानिई ट्यो थाल वी ट्यों सेंदिक के अंदित रिश्चान टनिशन रिजल में टॉर्फार्ण ट्यों टमें इसके लावा इंपक्त असेस्मेंट, एडुकेशन और पॉब्लिक अवेरनेस, फानेशल रिसोर्स प्राविजन, एड्सेट्रा। 2016 तक इसके अंदर 196 पार्टीज शामिल हुई थी, जिनमें 195 मेंबर स्टेट्स थे और इसके लावा यूरोपेन यूनियन भी इसके अंदर सामिल है। सभी लगबग सभी UN मेंबर्स इसके अंदर शामिल है। और इसका सबसे बड़ा एक्सेप्शन है वह है यूनाइटेग इस्टेट्स जिसने इससे अभी तक रैटिफाई नहीं किया। इसको साइन तो किया है बड़ इसको अभी तक रैटिफाई नहीं किया है और नहीं अभी तक को उन्हेसका प्लान बताक है कि वह-कशन कंडान कि तो ये in इनने CBD की हिस्ष्रीटे बारे में जाना next में हम CBD का जो टैक्स्टे और आर्टिकल से उत्रे बारे में बात हुए इथान ये बात हुए